दिल्ली में आंगनबाड़ी का सैलरी हुआ बारह हजार सात सौ बीस रुपये। आप भी कर सकते हैं आवेदन, जानिए योग्यता भी। दिल्ली में नए फैसले लिए गए हैं और इसके दरमियान दिल्ली में काम करने वाले आंगनबाड़ी वर्कर का मानदेय नौ हज़ार छह सौ अठहत्तर से बढ़ाकर अब बारह हज़ार सात सौ बीस कर दिया गया है। क्या है आंगनबाड़ी? आंगनबाड़ी भारत में ग्रामीण माँ और बच्चों के देखभाल केंद्र है। बच्चों के भूख और कुपोषण से निपटने के लिए एकीकृत बाल विकास सेवा कार्यक्रम के भाग के रूप में 1975 में उन्हें भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया था। योग्यता। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता बनने के लिए एक ही योग्यता निर्धारित की गई है, वह है candidate का दसवीं पास होना। यदि कोई व्यक्ति दसवीं पास नहीं है तो वह आंगनवाड़ी कार्यकर्ता बनने के लिए apply नहीं कर सकता है। दिल्ली सरकार में मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने कहा कि हरियाणा ने एक सप्ताह पहले आंगनबाड़ी वर्कर्स का मानदेय बढ़ाकर बारह हज़ार छह सौ इकसठ किया था, लेकिन हमने बारह हज़ार सात सौ बीस कर दिया है। वहीं वे हेल्पर्स को छह हज़ार सात सौ इक्यासी रुपये दे रहे हैं, हमने छह हज़ार आठ सौ दस रुपये कर दिया है। अब हमारी अपील है कि वे स्ट्राइक खत्म करें, पोषाहार वितरण का काम शुरू करें। पिछले तेईस दिनों से दिल्ली में अपनी मांगों को लेकर हड़ताल और विरोध प्रदर्शन कर रही आंगनबाड़ी कर्मचारियों की मांग को दिल्ली सरकार ने स्वीकार कर लिया है। उनकी मांग थी कि उन्हें कर्मचारी का दर्जा दिया जाए, वेतन फिक्स हो और स्वास्थ्य सेवाएँ मिले। इसको लेकर दिल्ली सरकार में मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने आंगनबाड़ी वर्कर्स से हड़ताल खत्म करने की मांग की। दिल्ली सरकार ने आंगनबाड़ी वर्कर्स का मानदेय बढ़ाने का भी फैसला किया है। इससे पहले साल 2017 में आंगनबाड़ी के वर्कर्स और हेल्पर्स का मानदेय बढ़ाया गया था। बीते तेईस दिनों से वो अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर थे। मंत्री ने कहा कि उन्होंने अपना डिमांड पत्र हमें दिया था, हमने फैसला किया है कि आज के हिसाब से उनका मानदेय बढ़ाया जाए। अभी आंगनबाड़ी वर्कर्स को नौ हज़ार छह सौ अठहत्तर रुपये हर महीने मिल रहे हैं, इसे बढ़ाकर ग्यारह हज़ार दो सौ बीस किया जा रहा है। साथ में पंद्रह सौ कन्वेंस एंड कम्युनिकेशन अलाउंस मिलेगा। अब तक दो सौ रुपये हर महीने कम्युनिकेशन अलाउंस मिलता था। अब आंगनबाड़ी वर्कर्स को कुल बारह हज़ार सात सौ बीस रुपये मिलेंगे, यह पूरे भारत में सबसे ज़्यादा है। इसी तरह आंगनबाड़ी हेल्पर्स को अभी तक चार हज़ार आठ सौ उनतालीस रुपये प्रति महीने मिलते थे, अब इसे बढ़ाकर पाँच हज़ार छह सौ दस किया जा रहा है। उन्हें भी बारह सौ रुपये हर महीने अलग से मिलेंगे, यानी हेल्पर्स को अब कुल छह हज़ार आठ सौ दस रुपये मिलेंगे। प्रदर्शनकारियों ने कहा जारी रहेगी हड़ताल। कई दिनों से अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री आवास के बाहर बैठी आंगनवाड़ी महिलाओं का दिल्ली सरकार ने मानदेय बढ़ा दिया है, लेकिन प्रदर्शनकारी मानने को तैयार नहीं हैं। महिलाओं ने ऐलान किया है कि उनकी हड़ताल अभी जारी रहेगी। हालाँकि Delhi state anganwadi workers and help union की माने तो उन्होंने साफ कर दिया है, सरकार ने जो मानदेय बढ़ाया है वह उससे नाखुश हैं। उनकी हड़ताल अभी आगे भी इसी तरीके से जारी रहेगी।